दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. ग्रहण एक ऐसा समय होता है जिस समय गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। चाहे वो ग्रहण चंद्र ग्रहण क्यों ना हो, चाहे वो सूर्य ग्रहण ही क्यों ना हो, उनको विशेष सावधानियां बरतने की ज़रूरत होती है। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि इस समय आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। और अगर मान लीजिए कि आपसे किसी तरह की गलती हो जाती है तो उसके लिए भी एक उपाय बताऊँगी जो कि वीडियो के लास्ट में बताऊँगी। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा, शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहले ये जो समय होता है ग्रहण का, उसके थोड़ी देर पहले सूतक काल लग जाता है और सूतक काल लगने के बाद से जब तक ग्रहण खत्म ना हो तब तक का ड्यूरेशन काफ़ी भारी होता है। उसमें महिलाओं को कुछ सावधानियां बरतने की विशेष ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि उनको किसी तरह का काटने, बुनने और चुभने वाली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है, चाहे वो कैंची हो, चाकू हो या इवन वो पेन और पेंसिल तक का इस्तेमाल भी नहीं कर सकती हैं। बहुत लोगों का ऐसा मानना होता है कि ऐसा करने से बच्चे के ऊपर नुकसान पहुंच सकता है, तो ये सारी चीज़ें वर्जित मानी जाती हैं। इस समय आपको खाना पीना भी नहीं चाहिए, ना किसी तरह की खाने पीने की वस्तुएं बनाना चाहिए। इस तरह की प्रक्रिया से आपको दूर रहना चाहिए। और अगर मान लीजिए कि आपके घर में खाना बना हुआ है तो उसके ऊपर आप तुलसी का पत्ता रख दें ताकि जितने भी निगेटिव एनर्जी है उसका खात्मा हो जाए और वो नलीफाई हो जाए। तो ऐसा माना जाता है कि आपके घर में जितने भी खाद्य पदार्थ हैं, चाहे वो खाने की चीज़ें हो, पीने का पानी ही क्यों ना हो, उसके ऊपर आप तुलसी का पत्ता रख दीजिए ताकि वो शुद्ध रहे और उसे आप बाद में ग्रहण कर सकते हैं। तीसरी चीज़, अगर आपको पूरे टाइम मन में एक आशंका, घबराहट सी लगी रहती है कि ऐसा बहुत डरी हुई भी रहती हैं बहुत सारी महिलाएं, तो उनको क्या करना है कि अपने ध्यान को भटकाना है और हो सके तो भगवान की प्रार्थना करिए, अपने इष्ट देवता, अपने कुल देवता को याद करिए और अपने और अपने बच्चे की सुखद जीवन के लिए कामना करें। और हो सके तो अपने साथ एक नारियल का इंतज़ाम कर ले पहले से ही, क्योंकि देखिए नारियल में ऐसा माना जाता है कि जितनी भी निगेटिव शक्तियाँ इस वक्त हावी होती हैं वो नारियल आपके और आपके बच्चे की सुरक्षा करती है। तो ऐसा बहुत लोगों का मानना है। अगर आप नहीं मानते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपके बड़े लोग ये मानते हैं तो उनकी बातों को, उनके मन को रखने के लिए भी अगर आप ये सारी चीज़ें करें, फॉलो करेंगे तो इसमें कोई बुराई नहीं है। और ये सही भी है क्योंकि इस समय निगेटिव एनर्जी से ज़्यादा जो होते हैं, जो अल्ट्रावायलेट जो रेज होते हैं, जो हार्मफुल रेज होते हैं, वो हावी हो जाते हैं। इसलिए लोग ऐसा मानते हैं कि निगेटिव एनर्जी हावी होती है। लेकिन इसका सीधा सीधा कनेक्शन यही है कि हार्मफुल रेज निकलते हैं, तो इसलिए आपको इन सारी चीज़ों से दूर रहना चाहिए, एक्सपोजर नहीं होना चाहिए। आपका जो भी eclipse आ रहा है, जो भी ग्रहण हो रहे हैं, उससे आपको एक्सपोजर नहीं होना है। और अगर आपको निकलना ही पड़ा, सपोज that अगर आपको इमरजेंसी है, घर से बाहर निकलना ही पड़ा, तो अपने आप को पूरी तरह से ढक कर ही निकले, क्योंकि बहुत जगह पे ऐसा भी होता है कि गांव में महिलाएं रहती हैं और उनको बाहर निकलना ही पड़ता है क्योंकि शौचालय बाहर ही होता है, तो इस वक्त कोशिश ये करना चाहिए कि आपको शौचालय जाना मतलब अभी इतना नीड नहीं पड़े, आप इस तरह से करिए कि आपको शौचालय जाने का ज़रूरत ही नहीं पड़े। लेकिन प्रेगनेंसी है, ऑब्वियस ही बात है कि ब्लैडर पे बहुत ज़्यादा जोर भी पड़ता है, तो फ्रीक्वेंटली यूरिनेशन होता है। तो अगर उनको जाना ही पड़ गया तो हो सके तो अपने आप को पूरा कवर कर लीजिए, क्योंकि कवर करिएगा तो जो हार्मफुल रेज हैं वो आपके ऊपर नहीं पड़ेंगे। और इस समय की अगर मैं बात करूँ तो ये जो चंद्र ग्रहण जो लगने वाला है वो एक आंशिक और उपछाया का चंद्र ग्रहण है। ये जो चंद्र ग्रहण जो लगने वाला है ये रात के सवा ग्यारह बजे यानी ग्यारह पंद्रह से लेके छः जून दो, दो बज के चौंतीस मिनट तक ये लगने वाला है। तो ये जो कंप्लीट ड्यूरेशन है इस वक्त आपको सो जाना चाहिए, लेकिन बहुत सारी लेडीज़ का ऐसा भी मानना है कि इस वक्त सोना नहीं चाहिए। तो आपकी अपनी जैसी इच्छा, अगर आप सोना चाहिए तो भी अच्छी बात है, नहीं सोना चाहते हैं तो भी अच्छी बात है, आप अपने अकॉर्डिंग चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए कि जिनको सोना नहीं है लेकिन उनको नींद आ रही है वो क्या करेंगे, या अगर आप सोना ही चाहते हैं, देखिए इस वक्त तो लिटरली सोना नहीं चाहिए, बहुत सारे लोगों का ये भी मानना होता है, लेकिन उस वक्त आप क्या कर सकते हैं, जो कि स्पेशल उपाय मैंने आपको बताया है कि देखिए जब भी आपको नींद आए या फिर आप लेटना चाहिए, ऐसा माना जाता है कि लेटा भी नहीं जाता है, इस समय बैठ के ही आपको भगवान की स्तुति करनी है। लेकिन ये जो समय है सवा ग्यारह से लेके दो चौंतीस का, तो आप इमेजिन करिए कि कोई भी प्रेग्नेंट महिला इतनी रात तक उनका जगना ठीक भी नहीं है, और इतनी रात में कोई ऑब्वियसली बात है कि कोई खाएगा पिएगा भी नहीं, तो आप इस समय कर क्या सकते हैं। तो ये जो स्पेशल उपाय है ये मैं आपको बताती हूँ कि आपकी जितनी भी हाइट है उस हाइट से एक आपको धागा को नाप लेना है, आपकी ऊंचाई लंबाई के बराबर से, या तो कोई डंडा होता है उसको आपको अपने हाइट के अकॉर्डिंग नाप लेना है। और ऐसा सिंबॉलिक माना जाता है कि आपके बिहाफ में वो धागा या डंडा वहाँ पर स्टैंडर्ड है, यानी कि या तो उसको धागे को आप कील पे टांग दीजिए बिना गांठ बांधे हुए, या फिर आप सेलो टेप लगा के दोनों सिरे को आप खड़ा कर सकते हैं, स्ट्रेट दीवार पे आप चिपका दीजिए, या तो आप डंडे को दीवार के सहारे खड़ा कर दीजिए। तो ऐसा माना जाता है कि आपके बिहाफ में आ, मतलब वो जो है एक सिंबॉलिक है कि वो खड़ा हुआ है। तो आप ये सब उपाय करके कुछ निगेटिव एनर्जी से बच जाइएगा और आपका ये जो टाइम पीरियड है वो निकल जाएगा। तो बेहतर यही होगा कि इस टाइम ड्यूरेशन में आपको सोना चाहिए, अच्छी नींद लेनी चाहिए, क्योंकि इतनी रात तक जगने का कोई मतलब नहीं बनता है। सवा ग्यारह बजे रात बहुत रात होती है, इस समय तक आपको सो जाना चाहिए। और जब तक आप जगिएगा और उसके बाद आप सुबह में देखिए, ऐसा माना जाता है कि लेडीज़ लोग को कि लेडीज़ क्या सारे लोग कि अगर ग्रहण ख़त्म होता है उसके बाद नहाना स्नान करना सही माना जाता है। लेकिन आप इमेजिन करिए कि गर्भवती महिला इतनी रात में मान लीजिए दो बज के चौंतीस मिनट पे ख़त्म होता है तो दो या तीन बजे उनका नहाना बिल्कुल भी सेहत के लिए अच्छा नहीं है।
उनको ठंड गर्म भी लगने की आशंका हो सकती है। तो बेहतर है कि आप जैसे सोते हैं उस तरह से सो जाइए और सुबह उठ के जो भी आपके नित्य क्रम है वो अपना करिए। और इस बात को, और जो अगर आप भगवान से मानना चाहते हैं तो भगवान से यही दुआ मांगिए कि आप और अपने आपका बच्चा स्वस्थ रहे। और ये जो मैंने बताया था धागे और डंडे वाली बात, वो आप कंप्लीट कर लीजिए और निश्चिंत होकर सो जाइए। तो होप आपको सारी डाउट क्लियर हो गई होगी कि इस ग्रहण में आप क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। और आपको अगर मेरा चैनल पसंद आ रहा है, वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं, तो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you so much for watching Twins My World.